हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। Lucent Science 50 days course में आज हम लोग SET-3 देखने वाले हैं। सामान्य विज्ञान के जो लूसेंट है उससे संबंधित मैं 1500 प्रश्न कराने वाला हूं, जो पूरे लूसेंट का निचोड़ होगा, ठीक। और आप देखिएगा कि वीडियो के लास्ट में मैं एक प्रश्न भी रखता हूं जिसका जवाब मैं मांगता हूं आपको, और सभी लोगों को मैं बोलता हूं कि इसे टेस्ट के भांति रखिएगा और सभी क्वेश्चन ध्यानपूर्वक देखना है। क्वेश्चन के साथ मैं सोल्यूशन भी कराते चलता हूं और जो भी महत्वपूर्ण पॉइंट है वो भी बताते चलता हूं, ठीक, जो कि आगामी सभी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है, दिया हुआ है कि ध्वनि तरंग की प्रकृति होती है। जो ध्वनि तरंग है इसकी प्रकृति होती है, कैसी प्रकृति होती है ये आपको बताना है। तो ध्वनि तरंग की जो प्रकृति होती है ये अनुदैर्ध्य होती है। आपको मैं बता दूं कि ध्वनि जो तरंग होती है ये अनुदैर्ध्य तरंग होती है और इसकी उत्पत्ति जो होती है ये वस्तुओं के कंपन से होती है, लेकिन सभी प्रकार के कंपन से नहीं होती है, लेकिन वस्तुओं के कंपन से इसकी उत्पत्ति होती है, यह ध्यान में रखिएगा। और ध्वनि तरंग की जो आवृत्ति है उसके अकॉर्डिंग, आवृत्ति के परिसर के अकॉर्डिंग उसको कुछ भागों में बांटा भी गया है, जैसे कि यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, ठीक। यहाँ पर देख सकते हैं अश्रव्य ध्वनियाँ, ठीक, इंफ्रासोनिक वेव। अश्रव्य मीन्स की क्या होता है कि बीस हजार बीस हर्ट्ज के नीचे, यहाँ पर देखिए 20 हर्ट्ज के नीचे की आवृत्ति वाली ध्वनि जो होती है, ध्वनि तरंगे, वो अश्रव्य होती है। इसे मनुष्य अपने कान से सुन नहीं सकता, इसलिए इसका नाम क्या है, अश्रव्य ध्वनियाँ है, ठीक। इस प्रकार की तरंगों को बहुत बड़े आकार के स्रोतों से उत्पन्न किया जाता है। यह भी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि जो अश्रव्य ध्वनि तरंग है इसको किस प्रकार से उत्पन्न किया जाता है, तो बहुत बड़े आकार के स्रोतों से उत्पन्न किया जाता है। दूसरे में होता है श्रव्य ध्वनियाँ। श्रव्य मीन्स की जिसे हम सुन सकते हैं, मीन्स की ऑडिबल वेव है। 20 हर्ट्ज से लेके 20,000 हर्ट्ज के बीच की आवृत्ति वाली तरंगों को हम लोग श्रव्य तरंग कहते हैं, मीन्स की सुन सकते हैं जिन्हें, इन तरंगों को मनुष्य कान से सुन सकता है, ठीक। और तीसरा में होता है पराश्रव्य तरंगे, अल्ट्रासोनिक वेव। अल्ट्रासोनिक वेव किसे कहते हैं, जो 20,000 हर्ट्ज से ऊपर की ध्वनियाँ है, तरंगीय तरंग है, उसको हम लोग प्रसव तरंगियाँ करते हैं, ठीक। मनुष्य कान इसे नहीं सुन सकते हैं, परंतु कुछ जानवर जैसे कुत्ता, बिल्ली, चमगादड़ आदि इन्हें सुन सकते हैं। इन तरंगों की आवृत्ति बहुत ऊंची होने के कारण इसमें बहुत अधिक ऊर्जा भी होती है। आवृत्ति ऊंची है तो ऑब्वियसली सी बात है ऊर्जा भी अधिक होगी, ठीक। साथ ही इनकी तरंगदैर्घ्य छोटी होने के कारण इन्हें एक पतले किरण पुंज के रूप में बहुत दूर तक भेजा जा सकता है। देखिए इसमें आवृत्ति तो बहुत ऊंची होती है, लेकिन यहाँ पर तरंगदैर्घ्य क्या होता है, बहुत छोटा होता है, इसकी अब कम होता है, इसलिए इसे एक पतले किरण पुंज के रूप में दूर तक भेजा जा सकता है, जिसके दूर तक भेजे जाए के कारण ही इसका इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें आप देख सकते हैं कि संकेत भेजने में इसका इस्तेमाल किया जाता है, समुद्र की गहराई पता लगाने में इसका इस्तेमाल किया जाता है, कीमती कपड़ों या वायुयान या घड़ों के घड़ी के जो छोटे छोटे पुर्जे होते हैं उनको साफ करने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ देखिए कल खरा खाने में जो चिमनी में कालिख लग जाता है उसको हटाने में इसका इस्तेमाल किया जाता है, और दूध के अंदर हानिकारक जो जीवाणु है उसे नष्ट करने में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है और गठिया रोग के उपचार और मस्तिष्क के ट्यूमर को पता लगाने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक। किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो बीस हज़ार से बीस हज़ार हर्ट्ज से ऊपर की जो भी ध्वनियाँ है, जिससे हम लोग क्या कहते हैं, प्रसरण ध्वनियाँ में इसके अल्ट्रासोनिक वेव का इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन नंबर दो देखिए कि सोडियम धातु का संग्रहण किसमें करना चाहिए। जो सोडियम धातु है इतना मुलायम होता है कि इसे चाकू से आप काट सकते हैं, और सोडियम धातु का जो संग्रहण करना चाहिए किसमें करना चाहिए, ये आपके सामने क्वेश्चन है। तो सोडियम धातु को ये इतना अपक्रियाशील धातु है कि इसको किरोसिन के तेल में डुबा कर रखा जाता है। किसमें? किरोसिन के तेल में डुबा कर रखा जाता है, ये ध्यान में रखिएगा। और ये बहुत मुलायम भी है और इसे चाकू से काटा भी जा सकता है, ठीक। तो ये मिट्टी के तेल में इनको डुबा कर रखा जाता है, जैसे ही बाहर निकाला जाता है तो ऑक्सीजन सब क्रिया कर कर ये जल उठ सकता है, ठीक, इसलिए मिट्टी के तेल में डुबा कर रखा जाता है। दूसरे के आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीसरा है कि बेकिंग सोडा या बेकिंग सोडा की रासायनिक सूत्र क्या है, इसकी इसकी आपको फॉर्मूला बताना है, ठीक, रासायनिक सूत्र बताना है। तो देखिए बेकिंग सोडा जो सोडा जो है एक कार्बनिक यौगिक है, इसे मीठा सोडा या खाने के सोडा भी बोला जाता है। तो आपसे पूछ सकता है कि खाने के सोडा किसे बोला जाता है, तो बेकिंग सोडा को बोला जाता है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। और इसको अलग अलग आप देखिएगा खाना वाना बनाने में लिट्टी लिट्टी आप देखिएगा लिट्टी क्या फूल जाता है, जब छनुआ लिट्टी आप जाते होंगे दुकान पर तो देखे होंगे कि काफ़ी फूला रहता है, लेकिन अंदर में उसका कुछ नहीं निकलता क्योंकि उसमें बेकिंग सोडा डाल दिया जाता है। गुपचुप जिसका नाम फुचुक्का या गोलगप्पा भी कहा जाता है, कहीं कहीं फुलू या फुलिया भी कहा जाता है, वो क्यों फूलता है? तो आप देखिएगा उसमें भी कहीं ना कहीं ये आपको बेकिंग सोडा का इस्तेमाल किया जाता है। इसकी कोई भी चीज़ जो फूलने वाला होता है उसमें बेकिंग सोडा का इस्तेमाल किया जाता है, ये ध्यान में रखिएगा। इसका रासायनिक सूत्र पूछ रहा है कि इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो इसका रासायनिक सूत्र है N A H C O three, N H H C O three. इसका आपको देखिएगा नाम होता है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। सोडियम ये हुआ और हाइड्रोजन हुआ, ये कार्बोनेट हो गया। इसके सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को ही हम लोग बेकिंग सोडा या खाने का सोडा कहा जाता है। तीसरे के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आराम से बी लगा लीजिएगा, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौथा देखिए, प्राकृतिक में सबसे ज्यादा मात्रा में पाए जाने वाले कार्बनिक यौगिक है। जो प्राकृतिक है इसमें सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाले कार्बनिक यौगिक कौन है, ये आपको बताना है। आप बहुत V V I question है, ये ध्यान से पूर्वक आपको पढ़ना है और लगाना है, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा सेलुलोज। सेलुलोज जो है ये प्राकृतिक में पाए जाने वाला सब जाने वाला कार्बनिक यौगिक है, सबसे ज़्यादा ये पाए जाने वाला कार्बनिक यौगिक है। अब देखिए इसके बारे में मैं आपको कुछ जानकारी दे देता हूँ। देखिए यहाँ पर प्राकृतिक में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाले कार्बनिक यौगिक सेलुलोज है। यह एक प्रोटीन है, तो ये भी ध्यान में रखिएगा सेलुलोज क्या है, एक प्रोटीन है। सेलुलोज एक प्राकृतिक बहुलक है, ये एक प्राकृतिक बहुलक भी है, तो पूछ सकता है कि इसमें से कौन प्राकृतिक बहुलक है, तो सेलुलोज बता दिएगा। यह वनस्पति के कोशिका भित्तियों का मुख्य अवयव भी है, जो वनस्पति होते हैं उसके कोशिका भित्ति के ये मुख्य अवयव भी है। और कपास और लकड़ी, यहाँ पर देखिए कपास लकड़ी के सेलुलोज के मुख्य स्रोत है। कपास और लकड़ी जो है ये आपको सेलुलोज के मुख्य स्रोत होते हैं। कपास का लगभग, कपास जो है लगभग शुद्ध सेलुलोज ही होता है, ठीक, ये भी ध्यान में रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर फाइव है कि डेसिबल इकाई का प्रयोग किया जाता है। जो डेसिबल इकाई है इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक, ये आपको बताना है। तो डेसिबल इकाई के जो प्रयोग किया जाता है ये ध्वनि की तीव्रता मापने के लिए, इसकी ध्वनि की तीव्रता के लिए ये आपको एक यूनिट है डेसिबल। ये फाइव के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर बी हो जाएगा, आराम से आप लगा लीजिएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए कि कौन सा तत्व सूर्य में सर्वाधिक पाया जाता है। ये बताना है कि सूर्य में कौन से तत्व सर्वाधिक पाए जाते हैं। आपके सामने क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन है, आराम से आप लगा सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पर देखिए कौन सा तत्व सूर्य में सर्वाधिक पाया जाता है, तो ये हो जाएगा हाइड्रोजन। हाइड्रोजन सूरज में ही नहीं पूरे यूनिवर्स में भी सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला गैस है हाइड्रोजन ही है, ये भी ध्यान में रखिएगा, ठीक। और एक बात ध्यान में रखिएगा, अगर हमारे वायुमंडल में बोले, पृथ्वी के वायुमंडल में, तो वो सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन पाया जाता है अठहत्तर परसेंट, और उसके बाद बीस पॉइंट कुछ परसेंट में इसके इक्कीस परसेंट के करीब ऑक्सीजन पाया जाता है, ठीक। ये ध्यान में रखिएगा, आपसे क्वेश्चन कैसे भी घुमाकर पूछ सकता है। देखिए जो सूरज होता है ये नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर काम करता है, जिसमें हाइड्रोजन के नाभिक मिलकर हीलियम के नाभिक का निर्माण करते हैं, ठीक। तो ये भी ध्यान में रखिएगा। सिक्स के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, जल में जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है। जो जल जल में तैरते हैं लोग, ये न्यूटन के किस गति के नियम के कारण संभव बना है, ये आपको बताना है, ठीक। तो जल में आप तरिएगा तो इधर से हाथ मारिएगा तो पानी पर छप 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 मारते होंगे तो उधर से बल लगता होगा। तो ये आप देखिएगा कि क्रिया के विपरीत प्रतिक्रिया, ये आप सुने होंगे, ये आपको न्यूटन थर्ड लॉ जो बुलाता है, इसकी न्यूटन के तृतीय लॉ में ये दिया हुआ है, ठीक। क्रिया के प्रति आपको क्रिया के विपरीत प्रतिक्रिया जो होता है, एक थप्पड़ किसी को मारिएगा तो दूसरा थप्पड़ जरूर खाने के लिए तैयार रहिएगा, ये न्यूटन बोलते थे ये अपने तीसरे लॉ में, ठीक। तो ये आपको इसके आंसर हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर एट देखिए कि हम दलदली सड़कों पर क्यों फिसलते हैं। हम दलदली सड़कों पर या आप बर्फ पर भी चढ़िएगा, बर्फ जो बर्फ वाला मान लीजिए कुछ है जगह है, वहां पर आप फिसलन ज़्यादा होता है या चिकना जगह पर फिसलन ज़्यादा होता है, आखिर इसका फिसलन का मुख्य कारण क्या है, ठीक। तो देखिए हम चल पाते हैं अच्छे से क्योंकि घर्षण है, अगर घर्षण नहीं रहेगा तो फिसलन होने लगेगा, ठीक। तो आप देख सकते हैं कि घर्षण की कमी के कारण ही हम लोग दलदली जगह या चिकना जगह या बर्फ वाले स्थान पर फिसल सकते हैं। बर्फ वाले आप देखिएगा, बर्फ के एक आपको मान लीजिए कि कोई बड़ा सा चट्टान रखा है तो उस पर चल भी नहीं सकते आप, क्योंकि जल ही चलिएगा आप फिसल कर गिर जाइएगा, क्योंकि उसमें घर्षण नहीं हो पाता है। और घर्षण ज़्यादातर देखिएगा रुखरा वाला चीज़ में होता है, जहाँ रुखरा होता है वहाँ पर आपको होता है। जैसे कि आप देखिएगा जहाँ पर रोड ऐसे आपको घुमाव उदार होता है, वहाँ के रोड जो देखिएगा वो ऊबड़ खाबड़, मतलब उसमें थोड़ा गिट्टी ऊपर कर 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 लगाया जाता है, क्योंकि वहाँ पर घर्षण की जरूरत ज़्यादा होती है, नहीं तो गाड़ी ज़्यादा ऐसे कर कर लड़ जाएगी टर्न कर कर। तो यहाँ पर देखिए घर्षण की कमी के कारण ही हम दलदली सड़कों पर फिसल सकते हैं। एट के आंसर भी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ देखिए, नोबेल पुरस्कार अल्फ्रेड नोबेल के नाम से शुरुआत जिन्होंने खोज की थी। देखिए नोबेल पुरस्कार जो हो ये अल्फ्रेड नोबेल के आपको सम्मान में ही दिया जाता है, और अल्फ्रेड नोबेल ने ही एक आपको खोज किया था डायनामाइट। डायनामाइट पहाड़ वहाड़ उड़ाने में काम आता है डायनामाइट में, ठीक, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। तो अल्फ्रेड नोबेल के, और उन्नीस सौ, उन्नीस सौ एक से ही नोबेल पुरस्कार के मिलने की शुरुआत भी हो गया था, ये भी ध्यान में रखिएगा। तो नाइन्थ के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, डायनामाइट के खोज किए थे अल्फ्रेड नोबेल, ठीक, और इनके ही सम्मान में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है, जो कि विश्व के सबसे बड़ा नोबेल पुरस्कार है। नाइन्थ के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं कि न्यूट्रॉन की खोज की थी, जो न्यूट्रॉन है इसकी खोज किसने की थी? तो मैंने कल भी आपको बताया था। देखिए न्यूट्रॉन जो ये आपको परमाणु हो गया, ठीक, परमाणु हो गया, तो परमाणु के चारों तरफ जो चक्कर लगाता है इलेक्ट्रॉन लगाता है जो कि ऋण आवेशित होता है, और जो बीच में नाभिक होता है उसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। तो इलेक्ट्रॉन जो होते हैं ऋण आवेशित होता है, प्रोटॉन पर आपको पॉजिटिव चार्ज होता है, मीन्स की धनात्मक, और इलेक्ट्रॉन पर ऋणात्मक, और जो न्यूट्रॉन है उस पर कोई चार्ज नहीं होता है, ठीक, वो भी आपको नाभिक में ही मिलता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। तो न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी, ये आपके सामने क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन लगाए होंगे आपने। तो चैडविक ने, जेम्स चैडविक ने आपको न्यूट्रॉन की खोज की थी, ये आपको याद रहना चाहिए। चलिए खोज से संबंधित मैं आज भी आपको कुछ करा देता हूँ। जैसे इलेक्ट्रॉन की खोज किसने किया था, तो जे जे थॉम्सन ने किया था। इलेक्ट्रॉन ऋण आवेशित होता है। प्रोटॉन की खोज किसने किया था, तो गोल्डस्टीन ने किया था, यह ध्यान में रखिएगा। ये आपको पॉजिटिव चार्ज होता है इस पर। न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं होता और ये भी नाभिक में मिलता है, प्रोटॉन भी नाभिक में मिलता है परमाणु के, और ये जेम्स चैडविक ने इसका खोज किया था। मेसोन की खोज किसने किया था, तो मेसोन की खोज युकावा ने किया था, युकावा, ये ध्यान में रखिएगा। पोजिस्ट्रॉन, पोजिस्ट्रॉन की खोज जो किया गया था, पोजिस्ट्रॉन, इसका खोज किया गया था कार्ल एडिसन द्वारा, ठीक। और नाभिक जो होते परमाणु के अंदर जो नाभिक होते उसकी खोज जो किया गया था ये रदरफोर्ड द्वारा किया गया था। परमाणु सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था, तो जॉन डाल्टन द्वारा दिया गया था, यह ध्यान में रखिएगा। बोर सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था, तो नील्स बोर द्वारा ये दिया गया था, ठीक। परमाणु क्रमांक किसके द्वारा आपको देखिए, परमाणु क्रमांक के अकॉर्डिंग आपको आवर्त सारणी में सजाया गया है, ठीक, ये मोशले ने बताया था। क्वांटम सिद्धांत किसके द्वारा, तो मैक्स प्लैंक के द्वारा। क्वांटम सिद्धांत बहुत V V I question है, ये सब ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, देखती है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ग्यारह कि नाभिकीय रिएक्टर में भरे जाने भरे नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का प्रयोग किस रूप में किया जाता है। तो सबसे पहले भारी जल का जो फार्मूला होता है ये ड्यूटेरियम ऑक्साइड होता है, डी टू ओ होता है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। और भारी ड्यूटेरियम जो है ये आपको हाइड्रोजन के समस्थानिक है, ठीक, हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं। ड्यूटेरियम का ड्यूटेरियम ऑक्साइड भारी जल होता है, डी टू ओ फार्मूला होता है, और ये आपके नाभिकीय रिएक्टर या परमाणु भट्टी में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और इसको किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है, तो ये इस्तेमाल किया जाता है नियंत्रक के रूप में। किसका नियंत्रक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, तो देखिए, जैसे देखिएगा आप कि भारी जल मुख्य रूप से नाभिकीय संयंत्रों में आपको उपयोग किया जाता है। देखिएगा कि जब भी नाभिकीय विघटन होता है या नाभिकीय क्रिया स्टार्ट होती है तो उसी के दौरान न्यूट्रॉन को जो निकलते हैं उसी को अवशोषित करने के लिए मंदक के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है। यह ध्यान में रखिएगा, इसको मंदक के रूप में इस्तेमाल रूप से होता है, जिसके नाभिकीय ऊर्जा को नियंत्रित उत्पादन और शांतिपूर्ण से उपयोग किया जा सकता है, ठीक। तो एक तो मंदक रूप में किया ही जाता है, तो किस लिए, तो नियंत्रण करने के लिए। भारी जल का प्रयोग किस, तो मंदक के रूप में नियंत्रण किसको, न्यूट्रॉन को, न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन जो होता है उसको आपको नियंत्रण करने के लिए, ठीक, यह ध्यान में रखिएगा। तो ग्यारह के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। तो देखिए मंद तो करने के लिए किया ही जाता है, लेकिन आपको जो नियंत्रण करना है पूरे चीज़ में परमाणु भट्टी में, तो वही आपको आंसर हो जाएगा। ये आपको पीसीएस में क्वेश्चन पूछा हुआ था, तो मैंने ये क्वेश्चन बनाया आपको और मैंने क्वेश्चन आपको कराया, ठीक। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आपको देख सकते हैं यहाँ पर सभी दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए कि तिल मूल रंग कौन है।
मूल रंग में इसकी आपको प्राइमरी कलर के बारे में पूछ रहा है। प्राइमरी कलर होता है, सेकेंडरी कलर होता है, तो प्राइमरी कलर ही मिलकर सेकेंडरी कलर का निर्माण करती है, टर्सरी जो होते हैं। तो तीन मूल जो रंग होते हैं ये मुख्यतः आप देखिएगा रंगीन टीवी में भी तीन मूल आपको रंग का ही इस्तेमाल किया गया था, या प्राइमरी कलर जिसे बोल सकते हैं। ये कौन कौन होते हैं, तो इसका नाम है आपको लाल, हरा और नीला। ये तीनों प्राथमिक रंग है, लाल, लाल, हरा और नीला। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, लाल, यहाँ पर देखिए हरा है और नीला है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। रंगीन टीवी में भी इसका ही इस्तेमाल किया होता है। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, अस्थायी चुंबक बना बनाए जाते हैं। जो अस्थायी चुंबक है ये बनाए जाते हैं, ये किसके बनाए जाते हैं, तो देखिए नाम से ही पड़ रहा है अस्थायी और अस्थायी। तो अस्थायी चुंबक जो बनाए जाते हैं जिसकी चुंबकत्व तो जल्दी ना जा पाए उसमें इस्पात का उपयोग किया जाता है। लेकिन अस्थायी इसकी अस्थायी चुंबक बनाए जाते हैं जिसमें कि चुंबकता जल्दी से खत्म हो जाता है, उसमें नर्म लोहे का इस्तेमाल किया जाता है। तो क्वेश्चन याद रखिएगा, अस्थायी तौर पर किसका किया जाता है चुंबक बनाने में, नर्म लोहे, और अस्थायी तौर पर आपको फौलाद में इसकी इस्पात का उपयोग किया जाता है अस्थायी के लिए। तो तेरह का आंसर हो जाएगा सी। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कि नम नर्म लोहा शीघ्र ही चुंबक बन जाता है और शीघ्र ही इसका चुंबकत्व तो समाप्त भी हो जाता है, इसलिए अस्थायी चुंबक बनाने के लिए नर्म लोहे का प्रयोग किया जाता है। ठीक, विद्युत चुंबक गर्म विद्युत चुंबक नर्म लोहे के ही बनाए जाते हैं, जो भी विद्युत चुंबक बनाए जाते हैं ये नर, नर्म लोहे के बनाए जाते हैं। विद्युत घंटी में इसका इस्तेमाल किया जाता है, ट्रांसफार्मर के क्रोड बनाने में आपको नर्म लोहे में इसकी यही आपको इस्तेमाल किया जाता है। नर्म लोहे का डायनोमो जो बनाया जाता है इसमें इस्तेमाल किया जाता है नर्म लोहे का। ठीक, ये सब याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह आपके सामने है कि उष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिसे कार्य में बदला जा सकता है, इसका प्रत्यक्ष प्रमाण सबसे पहले किसने दिया था? तो उष्मा भी एक प्रकार का ऊर्जा है, ये आपको तो सभी लोगों को पता ही होगा, मुझे जहां तक लगता है ये सभी लोगों को पता होगा। ठीक, तो उष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिसे कार्य में बदला जा सकता है, इसके वर्क में सबसे पहले किसने बताया था? ठीक, तो ये आपके सामने ऑप्शन है, देख लीजिए, चारों ऑप्शन पढ़ लीजिए। तो ये बताया गया था सबसे पहले, ये रैमफोर्ड द्वारा बताया गया था। किसके द्वारा बताया गया था? रैमफोर्ड द्वारा बताया गया था। ठीक, ये याद रखिएगा। चलिए मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ, उष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जो दो वस्तुओं के बीच में उनके तापांतर, इसके ताप के अंतर के कारण ही आपको एक वस्तु से दूसरे वस्तु में स्थानांतरित होता है। ज्यादातर देखिएगा कि उच्च ऊष्मा से निम्न ऊष्मा की तरफ ये स्थानांतरण होता है। ठीक, यहाँ पर देखिए, ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिसे कार्य में बदला जा सकता है। इसका प्रत्यक्ष प्रमाण सबसे पहले रमफोर्ड द्वारा दिया गया था। और एक और भी VI question याद रखिएगा कि बर्फ के टुकड़े को आपस में घिसकर पिघला दिया गया, ये किसके द्वारा किया गया था? यह कोई क्वेश्चन पूछा हुआ था, तो ये डेवी द्वारा किया गया था। बर्फ के दो टुकड़े को आपस में घिसकर पिघला दिया गया था, ये डेवी ने किया था। ठीक, यह ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कि प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्थापित किया गया? प्रकाश का जो तरंग सिद्धांत है ये किसके द्वारा प्रतिस्थापित किया गया था, ये आपको बताना है। ठीक, तो देखिए प्रकाश के जो तरंग सिद्धांत है यह हाइगेंस द्वारा आपको प्रतिस्थापित किया गया था। ठीक, यह ध्यान में रखिएगा, न्यूटन के समय ही यह वैज्ञानिक थे, हाइगेंस थे, और इन्होंने ही 1678 में प्रकाश के तरंग सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। ठीक, कि प्रकाश एक तरंग है, तरंग के रूप में काम करता है, और फोटोन के सिद्धांत के रूप में जो कार्य किया गया था वो आइंस्टीन द्वारा किया गया था, सदी के सबसे महान वैज्ञानिक, इसके कण के रूप में जो। क्वेश्चन नंबर सोलह है कि जीव विज्ञान के जनक के नाम से जाने जाते हैं। जीव विज्ञान के जनक के रूप में कौन जाने जाते हैं ये आपको बताना है। फादर ऑफ Biology या फादर ऑफ बोटनी इन्हें बोला जाता है, जंतु विज्ञान के भी जनक के रूप में भी जाना जाता है, ठीक, ये भी ध्यान में रखिएगा। फादर ऑफ आपको मीन्स की Biology भी बोला जाता है या जंतु विज्ञान, दोनों के रूप में आपको इस इन्हें जाना जाता है। इनका नाम है एरिस्टोटल मीन्स की अरस्तु, ये याद रखिएगा, इसका नाम क्या है, अरिस्टोटल, अरस्तु, ठीक, ये सी पी बी हो जाएगा आंसर इसका, एरिस्टोटल, अरस्तु। चलिए कुछ फादर ऑफ कुछ अलग अलग जो पूछ देता है उसके बारे में क्वेश्चन करा देता हूँ, जिसे वर्गीकी के पिता किसे बोला जाता है, ठीक, तो ये करोलस लीनियस को बोला जाता है। दुनाम पद्धति करोलस लीनियस नहीं दिया था। अनुवंशिकता के जेनेटिक्स ऑफ फादर बोला जाता है जे जे, जे मंडल पर, जे जे मंडल को बोला जाता है। सूक्ष्म जैविकी के पिता लुइस पाश्चर को बोला जाता है। प्रतिरक्षा विज्ञान के पिता एडवर्ड जेनर को बोला जाता है। जीवाणु विज्ञान के पिता रॉबर्ट कोच को बोला जाता है, ठीक। और वनस्पति शास्त्र के पिता, यहाँ पर देखिए वनस्पति शास्त्र के पिता किसे बोला जाता है, थियोफ्रेस्टस को बोला जाता है। और वहीं यहाँ पर देता है जंतु विज्ञान के पिता किसे बोला जाता है, तो वहीं आपको एरिस्टोटल हो जाते हैं और जीव विज्ञान का भी एरिस्टोटल हो जाते हैं, ठीक। इकोसिस्टम शब्द के जनक टेंसले हैं, ये भी ध्यान में रखिएगा। हाइड्रोफाइटस होते हैं, जो हाइड्रोफाइटस है, नाम सिंह यहाँ देख लीजिए, हाइड्रोफाइटस क्या होते हैं ये आपको बताना है, आपके सामने चारों ऑप्शन है। तो हाइड्रोफाइटस क्या होते हैं, तो ये देखिए आप क्वेश्चन लगाइए। हाइड्रोफाइटस जो होते हैं एक आपको क्या होते हैं, जलीय पौधे होते हैं, जब होते हैं ये एक जलीय पौधे होते हैं, ठीक। तो ये आंसर याद रखिएगा सी। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए कि टीका रोग किस फसल से संबंधित है। जो टीका रोग है जो हो जाता है कि तो किस फसल में ये होता है टीका रोग, ये आपको बताना है, ठीक, कि टीका रोग किस फसल से संबंधित है, ये आराम से लगाइए। तो ये है आपको मूंगफली से संबंधित, मूंगफली, मूंगफली देखिएगा गुजरात, महाराष्ट्र यहाँ पर सबसे ज़्यादा होता है। और मूंगफली अब देखिएगा इसमें काली मिट्टी जहाँ पाया जाता है उधर भी होता है मूंगफली सबसे ज़्यादा, ये देख सकते हैं। इसका आंसर क्या हो जाएगा, अठारह के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, टीका रोग मूंगफली का रोग है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए कि कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है। जो कोशिका है, सेल है, इसमें प्रोटीन का संश्लेषण कहाँ होता है ये आपको बताना है। तो कोशिका में जो प्रोटीन का संश्लेषण होता है वो किसके कहाँ होता है, तो वो राइबोसोम में होता है। कहाँ पर होता है, राइबोसोम में होता है, ये ध्यान में रखिएगा। और कोशिका के ऊर्जा गृह किसे कहा जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। चलिए कुछ मैं आपको बता देता हूँ इसके बारे में। देखिए कोशिका के अंदर प्रोटीन का संश्लेषण राइबोसोम में होता है, ठीक। कोशिका द्रव में राइबोसोम जो होते हैं ये छोटे छोटे कणों कणों के रूप में अंतःप्रद्रव्यी जालिका के तल पर या केंद्रक की झिल्ली के ऊपर मिलते हैं, जो प्रोटीन संश्लेषण में सहायक होते हैं। राइबोसोम में राइबोन्यूक्लिक अम्ल, आरएनए जिसे बोला जाता है, राइबोन्यूक्लिक अम्ल तथा प्रोटीन होते हैं, ये भी ध्यान में रखिएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर बीस है, पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी निम्नलिखित में से के बीच पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है। तो पारिस्थितिकी तंत्र या पारिस्थितिकी किसे बोला जाता है, या इकोलॉजी भी आप बोल सकते हैं। तो ये आपको किसके पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है, तो ये जीव और उसके वातावरण के जो पारस्परिक संबंध है उसके अध्ययन है, ठीक। ये पहले भी मैंने आपको क्वेश्चन कराया था। तो बेस के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर इक्कीस कि कार्बन मोनोऑक्साइड एक प्रदूषक है, क्योंकि कार्बन मोनोऑक्साइड बहुत ही खतरनाक प्रदूषक है, जो कि आपको देखिएगा गाड़ी उड़ी की जब धुआं निकलता है तो उसमें ये होता है कार्बन मोनोऑक्साइड, ये आपको दम घुटा देता है। दम क्यों घुटा देता है मैं आपको बता रहा हूँ। तो कार्बन मोनोऑक्साइड एक प्रदूषक है क्योंकि क्योंकि ये हीमोग्लोबिन के से संयोग कर लेता है और जैसे ही हीमोग्लोबिन से संयोग करता है ऑक्सीजन ये अंदर नहीं जाने देता है, जिसके कारण दम घुटने लगता है। चलिए इक्कीस का आंसर ए हो जाएगा। चलिए इसके बारे में पूरा डिटेल्स मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए, कार्बन मोनोऑक्साइड एक मुख्य वायु प्रदूषक है। यह गैस रक्त में उपस्थित हीमोग्लोबिन में संयुक्त होकर कार, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है। हीमोग्लोबिन से संबंधित तो कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाता है, जिसके कारण रुधिर की ऑक्सीजन वहन करने की क्षमता कम हो जाती है। रुधिर के वहन आपको जो ऑक्सीजन है वहन करने की मिस की ले जाने ला जाने की क्षमता जो होती है कम हो जाती है। लगभग पचास परसेंट हीमोग्लोबिन कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन में बदल जाता है। तब ऑक्सीजन की कमी से श्वसन में क्रिया में अवरोध हो जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप मृत्यु हो जाता है। ठीक, जब श्वसन क्रिया ही नहीं होगा, जब अंदर ऑक्सीजन जाएगा ही नहीं होगा, जाता ही नहीं है, तो आपको दम घुटने लगता है और लोग दम घुटने के कारण मर जाते हैं। ठीक, ये भी ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस है, मानव त्वचा का अध्ययन करने वाले विज्ञान की शाखा कहलाती है। जो मानव त्वचा का अध्ययन करने वाले विज्ञान की शाखा है वो कौन सी शाखा कहलाती है आपको बताता, बता, बताना है। तो ये कहलाती है डर्मेटोलॉजी। डर्मेटोलॉजी में क्या किया जाता है, मानव जो त्वचा है उसके अध्ययन किया जाता है, ये ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन पूछ सकता है। तो बाईस का आंसर हो जाएगा ए। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए आपके सामने है, ये तो आंसर दिखाई दे दिया। क्वेश्चन नंबर तेईस देख लीजिए कि मनुष्य में कुल कितनी हड्डियां होती है। मनुष्य में कुल कितनी हड्डियां होती है, डायरेक्ट अगर ऐसे क्वेश्चन दे तो आपको क्या लगाना होगा, दो सौ छह होती है। लेकिन अगर नवजात शिशु में पूछे आपको हड्डियों की संख्या तो आपको तीन सौ लगाना होता है। जैसे जैसे लोग बढ़ते जाते हैं हड्डी एक दूसरे में जुड़ते जाता है, और आप जैसे प्रौढ़ अवस्था में होते हैं या युवा अवस्था में तो वो हड्डियों की संख्या दो सौ छह हो जाती है, मरते समय भी दो सौ छह ही हड्डियाँ होती है। ठीक, तो ये याद रखिएगा बचपन में तीन सौ हड्डियाँ होती है। तेईस के आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। मतलब जन्म जन्मे हुए बच्चे का हड्डी जो होगा वो आपको तीन सौ होता है, और जैसे जैसे बड़ होते जाते हैं वो मिलते जाते हैं एक दूसरे से। क्वेश्चन नंबर चौबीस है कि रेडियोधर्मिता की खोज किसने की थी। तो रेडियोधर्मिता की खोज किसने की थी आपको बताना है। ठीक, ये एक फ्रांसीसी आपको वैज्ञानिक थे हेनरी बेकवेरल, ये आपको मिलकर इसकी इन्होंने ही खोज किया था बोला जाता है, तथा इसके लिए नोबेल पुरस्कार भी मिला था। ठीक, और ये किसके साथ मिलकर, तो मैडम क्यूरी और पियरे क्यूरी के साथ रेडियोधर्मिता के अन्वेषक थे, जिसके लिए तीनों लोगों को क्या मिला था, उन्नीस सौ तीन में भौतिक का नोबेल पुरस्कार मिला था। ठीक है, ध्यान में रखिएगा। और आपको जो आपको मीन्स कि यहाँ पर अगर बात करें हम रदरफोर्ड की आप अगर बात करें, रदरफोर्ड ने आपको आपको जो नाभिक है उसकी खोज किया था। यहाँ पर मैं आपको बात करूँ तो जो रेडियम की खोज किया गया था, यह रेडियम में आपको मैरी क्यूरी द्वारा किया गया था। रेडियम की खोज जो किया गया था मैरी क्यूरी द्वारा, यह भी दिया गया मैडम क्यूरी द्वारा। चौबीस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ये आराम से आपको लगा लेना है कि रेडियोधर्मिता की खोज किसने किया था, तो हेनरी बेकरेल द्वारा। आइंस्टीन तो आप जानते हैं, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्टिंग के द्वारा बताया गया था। ए बराबर एम सी स्क्वायर जो फॉर्मूला दिया गया है।
ठीक, आइंस्टीन द्वारा। आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ मानव शरीर में ईंधन का काम करता है? ये बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ जो है मानव शरीर में ईंधन का काम करता है। ये आपके सामने चारों ऑप्शन है। ठीक, ईंधन के रूप में ये काम करता है। ज़्यादातर देखिएगा क्रिकेट खेलते समय भी आपको ये दिया जाता है। तो ये आपको तत्काल अगर ईंधन चाहिए तो आपको कार्बो कार्बोहाइड्रेट कार्बोहाइड्रेट की जरूरत होती है। ठीक, तो ये आपको पच्चीस के आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर बी हो जाएगा। कौन से मानव शरीर में ईंधन का काम करता है? तो कार्बोहाइड्रेट। इसलिए बोला जाता है कि देखिए अगर ज़्यादातर लोग भूखे रहते हैं तो उनको तत्काल अगर चाहिए या भूख मिटाना है या ऊर्जा देना है तो उनको उबले हुए आलू दिया जाता है, क्योंकि उसमें कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा पाया जाता है। ठीक, तत्काल आपको ऊर्जा मिलता है। भारत का प्रथम उपग्रह छोड़ा गया। भारत का प्रथम उपग्रह जो है आर्यभट्ट है, जो छोड़ा गया था, कब छोड़ा गया था ये आपको बताना है। भारत का प्रथम उपग्रह तो ये 19 अप्रैल 1975 को छोड़ा गया था, ये ध्यान में रखिएगा। 26 के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 27 आपके सामने क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु का वेग तीन गुना बढ़ा दिया जाए तो इसकी गतिज ऊर्जा हो जाएगी। तो पहले मैंने आपको बताया था गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला, तो गतिज ऊर्जा के फॉर्मूला क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर हो जाता है। ठीक, ये बोला इसका वेग आपको तीन गुना, तो यहाँ पर तीन कीजिएगा, जैसे इसका स्क्वायर कीजिएगा तो ये नौ हो जाएगा, और इसका वेग क्या हो जाएगा, अगर आपको तीन गुना बढ़ाते हैं तो इसकी गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगी, नौ गुने हो जाएगी। ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। सत्ताईस के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। चलते हुए पानी में या छोड़े हुए आपको तीर में देखिएगा, या आपको चलाते हुए हथौड़ा में, ये सभी जो होता है जो गति से ऊर्जा उत्पन्न होती है उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, गतिज ऊर्जा बोलते हैं। ठीक, गिरते हुए पानी में, ये सभी में गतिज ऊर्जा। और वही चीज़ अगर रुक जाता है तो उसमें स्थितिज ऊर्जा हो जाती है। जैसे तने हुए धनुष, जब तक तने है उसमें स्थितिज है, जैसे ही छोड़ देंगे वो गति के रूप धरेगा, गतिज ऊर्जा हो जाएगा। या रुका हुआ पानी, वो भी आपको स्थितिज के कारण स्थितिज ऊर्जा में होता है। ठीक, ये भी ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है कि अम्ल और भस्म अभिक्रिया कर कर बनाते हैं। तो अम्ल और भस्म अभिक्रिया कर कर क्या बनाते हैं, ये आपके सामने ऑप्शन है, बताना है। तो अम्ल और भस्म अभिक्रिया कर कर क्या बनाता है, तो एक तो पानी बनाता है, और पानी के साथ क्या बनाता है, लवण बनाता है। ध्यान में रखिएगा, पानी के साथ लवण बनाता है। ठीक, तो अट्ठाईस के आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर सी हो जाएगा, आराम से लगा लीजिएगा। अब तो पीएच स्केल पर देखा जाता है अम्लीयता और क्षारीयता। अगर जीरो से लेकर सात के बीच पीएच स्केल पर मान है तो वो अम्लीय है, और सात से लेकर चौदह के बीच में है तो वो क्षारीय है। ये ध्यान में रखिए, सात पर है तो वो आपको शुद्ध जल है या उदासीन जिसे हम लोग बोलते हैं, वो शुद्ध जल जो वर्षा के जल होता है उदासीन होता है, शुद्ध वर्षा वाला जल। अभी तो आपको एसिटिक रेन वाला नहीं, जो कि अम्लीय वर्षा की बात हम नहीं कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखिए, सुरक्षा के दृष्टि से खाना पकाने वाले एलपीजी गैस सिलेंडर में क्या भरकर गैस को गंधयुक्त बनाया जाता है? देखिए सबसे पहले एलपीजी जो, जो सिलेंडर होता है उसमें आपको ब्यूटन भरा जाता है और प्रोपेन भरा जाता है। ठीक, लेकिन उसमें ये गैस भरा जाता है, लेकिन ये गैस निकलेगा, रिसाव होगा, आग लग सकता है। इसको पहचानने के लिए इस गंधयुक्त गैस भी डाला जाता है जिसका नाम है मिथाइल मरकेप्टन। मिथाइल जैसे ही आपको रिसाव होता है ये गैस का, तो उसके साथ इसका भी रिसाव होता है जो कि गंध देता है, बहुत खतरनाक। उनतीस के आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, मिथाइल मरकेप्टन। क्वेश्चन नंबर तीस है कि निम्न में से कौन सी प्रोटीन दूध में पाई जाती है? ये बताना है कि इसमें से कौन सी प्रोटीन है जो कि दूध में पाई जाती है। ये आपके सामने ऑप्शन है, चारों का चारों ऑप्शन देख लीजिए। और ये क्वेश्चन नंबर तीस है, तो ये केसिन जो है, इसमें आपको केसिन जो मिलता है ये आपको किसमें मिलता है, तो दूध में प्रोटीन जो मिलता है ये केसिन नाम है इसका। ठीक, तो तीस का आंसर सी हो जाएगा।
अब आज का प्रश्न है जिसका आपको जवाब देना है और साथ में ऐसे आपको लिखना है, प्रश्न का तो जवाब देना ही है। कल काफ़ी लड़के ने दिया था, बहुत अच्छा लगा। और लिंक कल वाला और परसों दोनों वाला वीडियो का मैं नीचे दे दूंगा, देख लीजिएगा। यहाँ देखिए पेसमेकर का संबंध है, पेसमेकर का संबंध किससे है ये आपको बताना है, ये आपके आज का क्वेश्चन है। तो पेसमेकर का संबंध किससे है कायदे से ये आपको बता देना है कमेंट बॉक्स में, और कितना स्कोर किए हैं तीस क्वेश्चन में ये भी आपको बताना है, ठीक, जरूर बताना है, ठीक। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कोई भी मन में डाउट है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।